Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं उपमे का प्रीमिक्स। चाहे तो आप इसे उपमा बना सकते हैं, चाहे तो इडली बना सकते हैं। एक्चुअल में होता क्या है, सुबह सुबह की जो शेड्यूल होता है हमारा बहुत ही जल्दबाजी का होता है। किचन में बहुत काम होता है, खाना बनाना, बच्चों को तैयार करना। अगर आपके घर पे बच्चे हैं और आपको उपमा उन्हें टिफ़िन में देना पसंद है तो ये प्रीमिक्स बना के आप रख सकते हैं और सुबह सुबह के शेड्यूल को आप भी बहुत आसान बना सकते हैं। जब भी आपको उपमा बना के देना हो बस इसे झटपट से बना के दे सकते हैं। तो चलिए इस प्रीमिक्स को कैसे बनाना है इसे देख लेते हैं। इसे बनाने के लिए करना क्या होगा, पैन के अंदर आपको एक बाउल भर के सूजी डालनी है। सूजी को आपको अच्छे से रोस्ट कर लेना है, घी या तेल कुछ नहीं डालना है, बस अच्छे से इसे सेक लेना है। इससे होगा कि इसमें जो मॉइस्चर है वो भी निकल जाएगा और इसका कच्चापन भी निकल जाएगा। तो अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको सेक के तैयार कर दे। हल्का हल्का ये जो सूजी है इसका कलर हमें गोल्डन कर लेना है, ज़्यादा भी नहीं, कच्चापन बस निकल जाए और हल्का गोल्डन कलर आ जाए तब तक भून ले। तो अच्छे से मैंने इसे भून के तैयार कर लिया है और इसे प्लेट में निकाल दें। अब सेम उसी पैन के अंदर हमें डालना है ऑयल। तो एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल दें। ऑयल को बहुत ही अच्छे से गर्म करना है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं होना चाहिए क्योंकि हम प्रीमिक्स बना रहे हैं तो इसमें कच्चे ऑयल की कोई ज़रूरत नहीं। पका ले आप ऑयल को बहुत ही अच्छे से। जब गर्म हो जाए ऑयल तब आप इसके अंदर इस तरह से डाल दें एक बड़ा चम्मच जीरा, राई और सूखी लाल मिर्च और मैंने मूँगफली डाली है और कड़ी पत्ते डाले हैं। ये सारी चीज़ें एक ही बार में आप इसमें डाल दें और अच्छे से सभी को चटकने दें और लो टू मीडियम फ्लेम पे सभी को अच्छे से पका लें। इनको भी बहुत ही अच्छे से पकाना है, बिल्कुल भी ये भी कच्चे नहीं होनी चाहिए, तो मूंगफली भी बहुत ही अच्छे से पकनी चाहिए। अब सभी को अच्छे से डाल के मैंने पका लिया है। फ्रेंड्स, इस प्रीमिक्स से आप इडली भी बना सकते हैं, चाहे तो उपमा बना सकते हैं, जो आपको पसंद हो ना। सुबह सुबह आप फटाफट से इसे एक बार बनाने के बाद इससे कुछ भी आप बना के तैयार कर सकते हैं, जो सूजी का नाश्ता आपको पसंद हो। हल्दी पाउडर डाल दे आधा छोटा चम्मच और हल्दी पाउडर डालने के बाद अच्छे से इसे इस तरह से आप पका लें। अब फ्रेंड्स, अगर आपको हल्दी पाउडर पसंद नहीं है, वाइट वाला बनाना चाहते हैं तो आप हल्दी नहीं डालें। मैंने इसमें डाली है हल्दी। और फिर हमने जो सूजी तैयार की है वो इसमें डाल दे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर दे। अब मैंने इसके अंदर हल्का सा लाल मिर्च पाउडर भी डाला है। आपको अगर बच्चों के लिए बनाना है तो आप नहीं डालें, स्किप कर सकते हैं। नमक डाल दे टेस्ट के अकॉर्डिंग और काला नमक डाल दिए। मैंने दोनों नमक डाल दी है टेस्ट के अकॉर्डिंग और अच्छे से मिक्स कर दे और गैस की फ्लेम ऑफ करके अब अच्छे से इसे ठंडा होने दे। तो ये हमारा प्रीमिक्स बन के तैयार हो चुका है। अब आप चाहे जब इसे बना के तैयार कर सकते हैं। आपको जब भी सुबह जल्दबाजी में इडली या फिर उपमा बनाना हो तो आप गुनगुना पानी करें और गुनगुने पानी में जितना बनाना हो उतना डाल के अच्छे से आप पका ले और फिर आपको उसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि हमने इसमें सारे मसाले ऐड कर दिए हैं। अब फटाफट से हो गया है आपका काम आसान। तो आप भी ये प्रीमिक्स बना के स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी बनाने का मन करे आप निकाले, बनाएं और आप सारे काम को आसान करें। रेसिपी पसंद आई तो कमेंट करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। आप भी इसे बना के एंजॉय करें। Thank you so much friends.